ये Platform के Saar Sangrah का आज वीडियो नंबर होने वाला है 45। अगर आप किसी भी Competitive Exam की तैयारी कर रहे हैं और पूरे NCERT ka saar sangrah आपको चाहिए, यानी पूरे NCERT का आप one liner आप ढूंढ रहे हैं, तो ये Platform का Saar sangrah आपको ज़रूर देखना चाहिए। इसमें पूरे सब्जेक्ट का, यानी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उन सभी का one liner इसमें दिया गया है। प्लस इसमें प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नंबर 45। भारत विभाजन के समय ब्रिटिश सरकार के लिए एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी थी। वो कौन प्रांत था? पंजाब था। पंजाब। किसका कथन है कि एक देश के लिए एक स्वराज्य परम आवश्यक है और सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते? लाला लाजपत राय का। चंद्रशेखर आजाद का जन्म कहाँ हुआ था? उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा कहाँ ग्रहण की थी? आज चंद्रशेखर आजाद का जन्म बारदक्का ऊना उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी प्रारंभिक शिक्षा झाबुआ मध्य प्रदेश में हुई थी। किस समाज सुधारक के प्रयत्नों के फलस्वरूप अठारह सौ इक्यानवे में संपत्ति आयु अधिनियम पास हुआ, जिसमें 12 वर्ष से कम आयु की कन्याओं के लिए विवाह पर रोक लगा दी गई? पारसी सुधारक वी एम मालाबारी। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह कहाँ किया? चंपारण में। भारत विभाजन के सिद्धांत को सर्वप्रथम किस नेता ने स्वीकार किया था? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने। प्रेस पर सभी प्रतिबंध किसके समय में समाप्त किए गए? चार्ल्स मेटकाफ के समय में प्रेस पर प्रेस पर से प्रतिबंध को हटा दिया गया था। स्वर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। गांधी जी ने भारत में प्रथम उपवास किस घटना के संबंध में रखा था? अहमदाबाद की मिल मजदूरों के समर्थन में हड़ताल के विरोध में। असहयोग आंदोलन के दौर में अलीगढ़ में किस राष्ट्रीय शिक्षा संस्था को स्थापित किया गया? जामिया मिल्लिया इस्लामिया को स्थापित किया गया था। पूर्ण स्वराज दिवस सर्वप्रथम कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था। किस स्वतंत्रता सेनानी को 1908 में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई? खुदीराम बोस को दी गई थी। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस भारतीय ने वायसराय की कार्य परिषद से त्यागपत्र दिया था? सर शंकरन नायर ने। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल ने कहा था। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ था? बंगाल विभाजन के विरुद्ध प्रारंभ हुए आंदोलन के समय। रॉलेट एक्ट का उद्देश्य क्या था? मुकदमा चलाए बिना किसी भी व्यक्ति को नजरबंद करना। किस योजना के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार ने भारत छोड़ने तथा भारत के विभाजन की घोषणा की? लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। सन 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण क्या था? बंगाल के राष्ट्रीय आंदोलन को विघटित करना। अहमदिया आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? पंजाब से।
चौरा चौरी कांड के कारण कौन सा आंदोलन समाप्त हो गया? असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन की किस एकमात्र बैठक में भाग लिया था? द्वितीय बैठक में। अठारह के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में किस बाहरी ताकत ने अंग्रेज की मदद की थी? नेपाल ने। अलीपुर केस में सरकारी गवाह कौन बन गया? नरेंद्र घोष। किस आंदोलन में कृषक एवं छात्रों के साथ भाग लिया? भारत छोड़ो आंदोलन में। डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिडेंस की रचना किसने की थी? अरविंद घोष ने की थी। यह वीडियो सीरीज आप सभी को कैसा लग रहा है कमेंट करके वीडियो में ज़रूर बताइए। और किसी भी Competitive Exam की अगर तैयारी कर रहे हैं तो Competitive Exam के रिलेटेड ही मटेरियल इस चैनल पर आप सभी को प्रोवाइड कराया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांति काल किस अवधि को कहा जाता है? प्रथम विश्व युद्ध का काल। All India depressed classes association नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? भीमराव अंबेडकर ने की थी। जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध बॉम्बे घोषणा पत्र पर किस प्रमुख पूंजीपति का हस्ताक्षर नहीं थे? घनश्याम दास बिरला के। नील दर्पण ने नील उत्पादक किसानों के उत्पीड़न का चित्रण किया है, यह एक है नाटक। आनंद मठ उपन्यास जिसमें प्रसिद्ध वंदे मातरम गीत है की रचना किसने की थी? बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी। भारत सेवक समाज की स्थापना कब तथा किसने की? 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। राजा राम मोहन राय ने किस प्रथा के विरोध में कानून बनवाया था? सती प्रथा के विरोध में। भारत में उग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता तथा निर्भयता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाली प्रथम भारतीय कौन थी? बाल गंगाधर तिलक थे। किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई? 1909 के अधिनियम के द्वारा। किसने कांग्रेस को जनता के अत्यंत अल्पमत का प्रतिनिधि कहा? लॉर्ड डफरिन ने कहा था। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ संतानवे में किस आधार पर मुकदमा चलाया गया? राजद्रोह का आरोप लगाकर। कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया था? उन्नीस सौ उनचालीस में किया था। नमक सत्याग्रह एवं दांडी यात्रा पर सरकार की तत्कालीन प्रतिक्रिया क्या थी? कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाना। किस आंदोलन से अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिडेंस नामक लेख श्रृंखला संबंध है? स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन से संबंधित है। इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में प्रथम अध्यक्ष कौन हुए? लाला लाजपत राय हुए। किस अंग्रेजी शासन विरोधी नेता को जनता में भय फैलाने हेतु उसकी मृत्यु हो जाने के बाद भी सार्वजनिक रूप से फांसी दी गई? देवान बेलू धम्पी को। 1909 के इंडियन काउंसिलिंग एक्ट का अन्य नाम क्या था? मार्ले मिंटो सुधार था। महात्मा गांधी द्वारा द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया? 1932 में प्रारंभ किया गया।
1912 में समाचार पत्र अल हिलाल किसने प्रारंभ किया? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन था। भारत सरकार के किस अधिनियम के अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल प्रारंभ किए गए? भारत सरकार अधिनियम 1909 के अंतर्गत। अठारह के गदर के पश्चात इलाहाबाद दरबार में यह घोषणा किसने की थी कि भारत सरकार अब ग्रेट ब्रिटेन के सम्राट के अधिग्रहित कर ली? लॉर्ड कैनिंग ने घोषणा की थी। दांडी मार्च किस आंदोलन के अंतर्गत आयोजित की गई थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के ठीक पहले भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था। इसके साथ ये जो Platform का saar sangrah का वीडियो चल रहा है, इसके और भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाइए। चैनल पे प्लेलिस्ट के सेक्शन में आपका saar sangrah Platform का एक सेक्शन बना हुआ है, उस पर क्लिक करके इसके पूरे प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं। यह वीडियो सीरीज़ आप सभी को कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइए।